Hello friends, आप सभी मित्रों का फिर से हमारे YouTube channel Dksaini Study Point में आपका स्वागत है। जैसे कि दोस्तों टाइटल और थंबनेल से आपको समझ में आ गया होगा, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं B Ed, B S C B Ed, B A B Ed, B S T C से संबंधित internship को लेकर इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे। तो दोस्तों बहुत सारी जो कॉलेजेज हैं उन्होंने internship का जो फॉर्म है वो भरवा लिया है। जी हाँ दोस्तों, जो कॉलेजेज हैं, यूनिवर्सिटी हैं बीएड की, B S C B Ed, B A B Ed की, उन्होंने फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वालों से internship के जो फॉर्म हैं वो भरवा लिए हैं। उनके अंदर जो स्कूलें आपको चूज करनी होती है पंद्रह से बीस स्कूल, वो उन्होंने भरवा ली है। तो दोस्तों क्या आपने भी internship का फॉर्म भरा है? यदि भरा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और दोस्तों बहुत सारे जो विद्यार्थी हैं उनकी जो कमेंट है ये होते हैं कि सर हमको internship कब मिलेगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, आपसे जो internship का फॉर्म भरवा लेने के बाद जैसे सारी कॉलेजों के अंदर जब internship का फॉर्म आपसे ले लिया जाएगा तो कॉलेज वाले उन स्कूलों को ऑनलाइन अपलोड करेंगे शाला दर्पण पर। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, पिछली बार कोरोना में बहुत सारे विद्यार्थियों की जो internship है वो रह गई थी, इस वजह से जो उनको जो internship है वो दिसंबर के महीने में मिली है। जी हाँ दोस्तों, मैं लाइव प्रूफ आपको बताऊंगा, साइट पर जाकर जो शेड्यूल्ड है वो मेरे पास यहाँ पर रखा हुआ है, तो मैं आपको साइट पर जाकर बताऊंगा कि कब इनको internship मिली। तो आप दोस्तों वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, और जो भी विद्यार्थी चैनल पर नए हैं तो ऐसी जो तमाम अपडेट्स होती है वो हम हमारे चैनल पर लाते रहते हैं, तो चैनल से डायरेक्ट जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र के अंदर। तो दोस्तों जैसे मैं आपको लेकर चलता हूँ क्रोम ब्राउज़र पर, तो यहाँ पर आपको लिखना है शाला दर्पण। और दोस्तों जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ आप रोज़ाना चेक करते रहें, क्योंकि शेड्यूल्ड यदि आपका आ जाता है internship से संबंधित जो भी डेट होगी फॉर्म भरने की वगैरह, वो सब इसी तरीके से आपको चेक करना है। तो चलिए दोस्तों आपको यहाँ पर गूगल पर टाइप करना है शाला दर्पण। जैसे शाला दर्पण टाइप करके आप सर्च करोगे तो यहाँ पर पहले नंबर का जो लिंक आएगा इसको ही आपको ओपन कर देना है। जैसे ही हम इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे हम स्क्रॉल करेंगे ऊपर की साइड तो यहाँ पर देखिए नए नए ऑप्शन आएंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यानपूर्वक देखना है कि एक internship का जो ये बॉक्स है, ये बॉक्स चल रहे हैं, इनमें से internship का जो बॉक्स आएगा उस पर आपको सिंपली से क्लिक करना है। तो जैसा कि आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं internship का बॉक्स यहाँ पर आ गया है आपके सामने, इस पर मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे internship के बॉक्स पर मैंने क्लिक किया तो एक नया पेज आपके सामने ओपन होगा। तो दोस्तों आपको कैसे चेक करना है, जो भी टाइम टेबल होता है इसका internship का, वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे मैं ऊपर की साइड जाऊंगा तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर चौथे नंबर का ऑप्शन आ रहा है शेड्यूल्ड का, अर्थात टाइम टेबल का। तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देखिए जैसे हम शेड्यूल्ड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आएंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर आपसे कोर्स मांगा जाएगा, आप बीएड कर रहे हैं तो बीएड सेलेक्ट करें, बीए बीएड सेलेक्ट करें, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं। तो सिंपली से जैसे मैं कोर्स पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर बहुत सारे जो कोर्स है वो आपके सामने आ जाएंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर सिंपली से मैं बीएड सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर ईयर, आपका फर्स्ट ईयर है या फिर सेकंड ईयर है तो आप यहाँ पर लिख सकते हो। जैसे फर्स्ट ईयर है तो फर्स्ट ईयर पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में यहाँ पर आप राउंड देख सकते हो, क्योंकि दोस्तों एक साल के अंदर जो internship होती है वो दो बार आपको दी जाती है, दो राउंड होते हैं internship के। तो अभी तक तो पहला राउंड भी नहीं हुआ है, इसलिए मैं इस राउंड के ऑप्शन पर जाकर यहाँ पर दो राउंड आपको दिखा रहे हैं, फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड। तो यहाँ पर फर्स्ट राउंड पर हम कर देंगे क्लिक। अब यहाँ पर आ रहा है कैप्चा कोड, इसको मैं फटाफट से फिल कर देता हूँ। तो देखिए, तो दोस्तों आप कैप्चा कोड को सावधानी से यहाँ पर लिखें, मिलान कर लीजिए। यहाँ पर कैप्चा कोड जैसे फिल हो जाएगा उसके बाद में आपको क्या करना है, सर्च पर क्लिक करना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर नया जो पेज है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा कुछ इस तरीके से। अब जैसे हम नीचे जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमने जो है डिटेल्स भरी थी और नीचे की साइड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आ गया है टाइम टेबल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दिसंबर दो हज़ार इक्कीस का ये टाइम टेबल है। कोरोना की वजह से बहुत सारे विद्यार्थियों की internship रह गई थी, वो फॉर्म नहीं भर पाए थे। और क्योंकि दोस्तों पिछली बार एक साथ बीएड वालों को भी, बीए बीएड वालों को, बीएससी बीएड वालों को, बीएसटीसी वालों को, सबको एक साथ internship दे दी गई थी, इस वजह से जो राउंड है वो एक ही हुआ था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अभी अभी जो है इनको internship मिली है। आप देख सकते हैं इस तरीके से शेड्यूल्ड आएगा। तो यहाँ पर ये शेड्यूल्ड कब चेंज होगा तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कूल जो अलॉटमेंट हुई थी उनको internship के लिए वो हुई थी सत्रह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को, अर्थात अभी अभी एक महीने पहले। अब दोस्तों फर्स्ट ईयर वालों की internship होती है मात्र चौबीस दिन की, तो चौबीस दिन उनके हो गए हैं। अब जो फर्स्ट ईयर वाले नए विद्यार्थी हैं उनसे प्रत्येक कॉलेज में internship के फॉर्म भरवाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आपको कमेंट करके ये बताना है क्या आपने internship का फॉर्म भरा या फिर नहीं भरा, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों बहुत जल्द आपको internship मिल जाएगी, तो इस शेड्यूल्ड को आप बार बार चेक करते रहें। यहाँ पर जैसे ही शेड्यूल्ड अपडेट हो जाएगा तो यहाँ पर पंद्रह दिन का टाइम लगता है, पंद्रह से बीस दिन का आपसे फॉर्म भरवाने का, अपलोड करने का और स्कूल आपको मिलने का internship की, तो वो पंद्रह से बीस दिन का टाइम लगता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे शेड्यूल्ड अपडेट हो जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। वैसे मैं वीडियो बना दूंगा जैसे ही internship के फॉर्म और internship आपको जो मिलेगी उससे संबंधित वीडियो आपको मिल जाएगी। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका धन्यवाद।